Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस महामैराथन की स्पेशल क्लास में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आप सब लोगों को पता है कि कल मैं बताया था कि कल आपकी जो आने वाली क्लास होगी बहुत ही स्पेशल क्लास होगी, तो यही है आज की वो स्पेशल क्लास। सभी बच्चों को गुड आफ्टरनून। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करो भाई, ताकि सभी बच्चों को फ़ायदा हो सके इस क्लास से। मैं ये नहीं कहूँगा कि इस क्लास से पाँच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, दस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मैं गारंटी के साथ ये कहूँगा कि इस क्लास से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो एक विश्वास के साथ पूरी क्लास देख लेना, शिद्दत से देखना, ठीक है। हर एक चैप्टर से क्वेश्चंस लाया हूँ। चलिए वीडियो को लाइक कर देना। आज की वीडियो को लाइक का जो टारगेट रखा हूँ एक हज़ार, मुझे पूरी उम्मीद है कि एक हज़ार लाइक का टारगेट पूरा होगा। तो चलिए स्टार्ट करें भाई। इसको भी आप लोगों को लेना है तो परचेज कर सकते हैं। चलिए ये प्लेलिस्ट सजा दिया हूँ, आप लोग जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में GK, Hindi, marathon class, reasoning, कला वर्ग, सारी की सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। चलिए आज सुबह वाली वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो जाके देख लेना कि क्या क्या एग्जाम सेंटर में लेकर जाना है, ठीक है। सारी चीज़ें उस वीडियो में मैं बताया हूँ कि OMR SEAT कैसे फिल करना है, क्योंकि आज दिशा निर्देश जारी की गई है बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी के द्वारा, तो वे वीडियो जाके देख लेना, ठीक है। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि व्रज भाषा का केंद्रीय क्षेत्र कौन सा है, बताइए भाई सब लोग। सभी को गुड आफ्टरनून। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। एग्जाम पास करना है, सरकारी सीट लेना है, बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको एडमिशन लेना है तो education with Sahil चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो और बगल में घंटी वाली बटन दिखाई देगी, उसको आपको लोगों को दबा देना है, ठीक है, ताकि जो भी अपडेट है वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। तो व्रज भाषा का केंद्रीय क्षेत्र कौन सा है? मथुरा है। क्या है? मथुरा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितना कहें उतना कम है, ठीक है। चलिए, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? आप सभी को एक टारगेट भी दिया हूं मैं सभी लोगों को कि 15 जून से पहले पहले हमारे चैनल पे दो लाख की फैमिली हो जानी चाहिए, ठीक है, दो लाख की फैमिली। तो ये आप लोगों की बदौलत होगा, आप लोग चाहेंगे तो होगा, नहीं चाहेंगे तो नहीं होगा। तो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, इतनी मेहनत कर रहा हूँ, समझ लीजिए। आज आपकी शाम को जो है साढ़े छः बजे यूपी स्पेशल की क्लास होगी, ठीक है। एक ही वीडियो में पूरा सामान्य ज्ञान खत्म, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान। और आप सभी को पता है कि आपके एग्जाम में कम से कम चार से पाँच क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है ना। तो आठ से दस नंबर की क्लास में लेने वाला हूँ शाम साढ़े छः बजे, आज हंड्रेड परसेंट आ जाएगी। ढाई घंटे मात्र पीडीएफ बनाने में लगे हैं, मेरा सर फटा जा रहा था, बट आप लोगों की बदौलत मैं कार्य कर रहा हूँ कि एक हफ्ते और बचे हैं, झोंक दूँ अपने आप को आप लोगों के लिए। तो ये मेहनत का फल मुझे मिलना चाहिए, दो लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने चाहिए। तो गोली की रफ्तार से सब्सक्राइबर बिल्कुल बढ़ाइए आप लोग। चलिए, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से जो है विकसित हुई है? शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है, ठीक है। एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इनको हो सके तो आप लोग नोट भी करते चलें, ठीक है, रिवीजन के लिए। चलिए, पूर्व क्या है, पूर्वी हिंदी विकसित हुई है किस अपभ्रंश से? पूर्वी हिंदी विकसित हुई है किस अपभ्रंश से, बताइए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए।
और एग्जाम से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स है तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। कॉल्स किसी को भी नहीं करना है, कॉल्स रिसीव ही नहीं करूँगा मैं किसी की भी। पूर्वी हिंदी विकसित हुई है, अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित हुई है, ठीक है ना। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छे, इस क्लास को बनाने में बहुत ही मेहनत लगी है, ठीक है, तो शिद्दत से देख लेना पूरी क्लास, ठीक है। लुंठित ध्वनि कौन सी बताइए भाई, लुंठित ध्वनि कौन सी है? सभी को गुड आफ्टरनून। चलिए बताइए लुंठित ध्वनि कौन सी है? तो लुंठित ध्वनि इसमें है रा, क्या है? रा है। चलिए बहुत अच्छे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, आ गया है, उच्चारण की दृष्टि से वाह है। देखिए बार बार मैं हर क्लास में बताता हूं, जब भी उच्चारण स्थान का जो है प्रश्न आता है क्लास में, तो हर बार बताता हूं कि उच्चारण स्थान से 100% आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। और आप लोग मॉक टेस्ट दे रहे हैं ना, ठीक है, अगर अलग से नहीं दे पा रहे हैं तो आप लोग मेरी वीडियो ही देखा करें, यही भाई प्रैक्टिस सेट तो है ही है, ठीक है, एक तरह से बोल सकते हैं। बट REASONING के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। 50 क्वेश्चन डेली में सेंड करता हूं, कल भूल गया था तो आज आपकी अभी आ जाएगी, ये क्लास जैसे ही खत्म होगी तो 50 क्वेश्चन मैं REASONING के सेंड कर दूंगा, ठीक है, विद सोल्यूशन। तो वा का जो उच्चारण स्थान होता है वो किससे होता है? दंतोष्ठय से होता है, ठीक है। अगर हम का वर्ग की बात करें तो उच्चारण स्थान किससे होता है? कंठ से होता है। चा वर्ग की बात करें तो तालु से होता है। टा वर्ग की बात करें तो ता मूर्धन्य से होता है। ता वर्ग की बात करें उच्चारण स्थान दंत से होता है। पा वर्ग का उच्चारण स्थान ओष्ठ से होता है। अगर इस वाले सा की बात करें तो तालु से, इस वाले सा की बात करें तो दंत से होता है, इस वाले सा का उच्चारण स्थान किससे होता है? मूर्धन्य से होता है। तो उच्चारण स्थान से गलत नहीं होना चाहिए प्रश्न, ठीक है। चलिए, छा किन वर्णों के मेल से बना है? दो वर्णों के मेल से बना है, तो किन वर्णों के मेल से बना है ये आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार संयुक्त व्यंजन हैं, छा त्रा ज्ञासरा, तो चारों को मैंने बताया था, कई बार क्लास में बता चुका हूं। तो इसमें देखिए छा जो है आपका ये का धन सा से मिलकर बना है, ठीक है, ये वाला, तो बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। निम्न में से संयुक्त स्वर कौन सा है? संयुक्त स्वर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। संयुक्त स्वर कौन सा है? सभी बच्चे आंसर करें। सभी को गुड आफ्टरनून। वीडियो को लाइक शेयर करना आपका कार्य है। शेयर करेंगे तो दूसरे का भला होगा और दूसरे का भला करेंगे तो आपका भला ऊपर वाला कर ही रहा है, मैं ही कर रहा हूँ। तो संयुक्त स्वर आपके कौन कौन से होते हैं? ए हो गया, ए हो गया, ओ हो गया, औ हो गया, ये चार आपके संयुक्त स्वर हैं, ठीक है। तो इसमें से आपका ये वाला हो जाएगा, तो सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, सभी बच्चे आंसर करेंगे। अंतःस्थ और उष्म वर्ण कितने हैं? देखिए अंतःस्थ व्यंजन आपके या, रा, ला, वा, और उष्म व्यंजन, उष्म व्यंजन कौन कौन से होते हैं? तीनों शाह हो गया, तीनों शाह हो गया और हा हो गया, तो टोटल कितने हो गए? चार चार आठ हो गया ना, तो आठ आपके हो गए, ठीक है। अंतःस्थ व्यंजन, उष्म व्यंजन, ठीक है। स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? पच्चीस होती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें याद रखिए आप लोग, ठीक है। इनसे क्वेश्चन आते हैं हंड्रेड परसेंट। अगर ये भी क्वेश्चंस गलत हो जाएं तो फिर पढ़ना बेकार है हिंदी पढ़ना, ठीक है। और लैंग्वेज में अगर आप लोगों को हिंदी लेना है भाई तो जम के मेहनत कर लो, अभी समय है, नहीं तो बाद में पछतावा होगा। जितनी भी मेरी क्लास हो सभी क्लास को देखना है, ठीक है। देखिए एक बच्चा कमेंट करा है कि का से पा वर्ग के सभी वर्ण जो है स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, बिल्कुल सही। का से पा वर्ण के सभी व्यंजन आपके जो है आते हैं, ठीक है। चलिए, और आप लोग लाइव चैट में लड़ाई झगड़ा मत किया करें, चुपचाप क्लास देखा करें। आंसर देना हो तो आंसर दिया करें, नहीं तो चुपचाप क्लास देखा करें बस, ठीक है। अगर आप लोगों को आंसर देना पसंद है तो आंसर दीजिए, नहीं देना पसंद है तो मत दीजिए, केवल क्लास देखिए, ठीक है। चलिए, निम्न में से अल्प प्राण व्यंजन कौन सा है बताइए। निम्न में अल्प प्राण व्यंजन कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। अल्प प्राण, महाप्राण, सघोष, अघोष, घोष कैसे याद किया जाता है अभी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें देखिए जो अल्प प्राण आपका व्यंजन है वो कौन सा है बताइए सब लोग, गा है, ठीक है। अब इसमें बताना है घोष वर्ण कौन सा है, घोष वर्ण बताइए, घोष वर्ण कौन सा है, तो जा है आपका, ठीक है। चलिए कुछ पॉइंट है नोट कर लिए इसको, जैसे ये अल्प प्राण हो गया, महाप्राण हो गया, ठीक है। देखिए अल्प प्राण 135 करके याद रखिए, महाप्राण 24 करके याद रखिए, मतलब पहला वर्ण, दूसरा वर्ण, तीसरा वर्ण सॉरी, और पांचवा वर्ण। उसी प्रकार सब वर्ग में आप लोग पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण करके याद रखिए। और साथ ही अंतःस्थ व्यंजन या अलावा आपके अल्प प्राण होते हैं। महाप्राण दूसरा वर्ण हो गया और चौथा वर्ण हो गया, ठीक है, सब में, सभी वर्ग में याद रखिए, ठीक है। और उष्म व्यंजन तीनों शाह और हा महाप्राण आपके होते हैं, तो इसको नोट कर लीजिएगा, इससे प्रश्न बनते हैं हर बार एग्जाम में, ठीक है। चलिए नोट कर लिए होंगे, स्क्रीनशॉट भी ले लिए होंगे, होप करता हूँ। चलिए अब देखिए आघोष घोष हो गया आपका, ठीक है। देखिए अघोष कैसे याद किया जाता है, पहला और दूसरा वर्ण हो गया और तीनों शाह। देखिए उष्म व्यंजन में तीनों शाह, हा नहीं आएगा, हा जो है आपका शघोष या घोष में आएगा, दोनों को एक ही बोलते हैं। तीसरा चौथा पांचवा वर्ण आपका शघोष घोष में आएगा और साथ ही सभी स्वर, सभी स्वर और हा और अंतःस्थ व्यंजन आपके जो हैं शघोष घोष में आएंगे, ठीक है। चलिए तो इतनी चीज़ें हैं, याद करिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्लास बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है तो वीडियो को लाइक कर दो। चलिए अल्प विराम का चिन्ह कौन सा है, विराम चिन्ह की स्पेशल मैं क्लास लिया हूं तो जाके देख लेना, बहुत ही ज़बरदस्त क्लास हुई है। अल्प विराम का चिन्ह आपका ये वाला है, ठीक है। चलिए बताइए ये वाला किसका चिन्ह है, ये वाला किसका चिन्ह है, ये वाला किसका चिन्ह है, कमेंट बॉक्स में छापिए सब लोग। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है भाई, चैनल को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, हमारे चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। बताइए ये वाले का जवाब दीजिए, अल्प विराम का चिन्ह कौन सा है इसमें, तो अल्प विराम का चिन्ह तो ये बता दिया, ये वाला किसका चिन्ह है बताइए आप। बहुत अच्छे, ये आपका जो है विस्मय बोधक का चिन्ह है, ठीक है, ये आपका पूर्ण विराम का चिन्ह है। अब ये वाले को बताइए कौन सा चिन्ह है, किसका चिन्ह है, तो ये आपका अर्ध विराम का चिन्ह है, ठीक है, अर्ध विराम का चिन्ह, वेरी गुड। चलिए बहुत अच्छे, अगला प्रश्न है प्रत्याशा में उपसर्ग बताना है। प्रत्याशा, प्रत्याशा में उपसर्ग कौन सा है? तो प्रत्याशा में उपसर्ग है प्रति उपसर्ग है, ठीक है ना, ये वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, शीतल शब्द का संधि विच्छेद करने पर प्रत्यय के रूप में क्या प्राप्त होता होगा? बताइए, शीतल शब्द का संधि विच्छेद करने पर प्रत्यय के रूप में क्या प्राप्त होगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ला प्राप्त होगा। क्या होगा? ला। वेरी गुड, बहुत अच्छे। इंस्टा की आईडी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। शंकर शब्द किसे कहते हैं? बताइए, शंकर शब्द किसे कहते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। शंकर शब्द किसे कहते हैं? इससे भी प्रश्न बनते हैं, हर बार एग्जाम में बनते हैं। शंकर शब्द उसे कहते हैं जो दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना हो। उदाहरण जैसे रेलगाड़ी हो गया, ठीक है। तो देखिए रेलगाड़ी में रेल आपका जो है अंग्रेजी भाषा का शब्द है और गाड़ी जो है आपका हिंदी भाषा का शब्द है। समझ में आया ना? जैसे एक मैं और एग्जाम्पल देता हूं, बस अड्डा। तो बस देखिए अंग्रेजी भाषा का शब्द है, अड्डा आपका देशी शब्द है। ओके, समझ में आया ना? टिकट घर, टिकट आपका अंग्रेजी भाषा का शब्द है, घर आपका हिंदी भाषा का शब्द है। समझ में आ गया होगा, जो दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना शब्द होता है संकर शब्द कहलाता है। तो डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी गुड यार, वीडियो को लाइक कर देते हो ना तो अंदर से मुझे थोड़ा खुशी होती है कि हाँ मैं आप लोगों के लिए मेहनत करता हूँ, आप लोग भी मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है ना। आप लोगों की सपोर्ट की जरूरत मेरी है और मैं आपकी सपोर्ट कर ही रहा हूँ और आप लोग मेरा सपोर्ट करें, ठीक है। पंकज जलज आदि किस प्रकार के शब्द हैं? पंकज जलज आदि किस प्रकार के शब्द हैं? वेरी गुड, फटाफट आंसर करेंगे। पंकज जलज आदि किस प्रकार के शब्द हैं? योग रूढ़ शब्द हैं। वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न है, से अलगाव किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? से अलगाव किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जहां पे अलगाव की बात हो वहां पे अपादान कारक होते हैं। जैसे वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, यहां पे कौन सा कारक होगा? अपादान कारक होगा, ठीक है। अलगाव की बात हो रही है, ठीक है ना। वेरी गुड। चलिए, शिक्षक जो है किस प्रकार की संज्ञा है? शिक्षक किस प्रकार की संज्ञा है? बताइए भाई, शिक्षक किस प्रकार की संज्ञा है? देखिए शिक्षक वर्ड आया ना, अब शिक्षक से सभी शिक्षक का बोध हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है ना। एक ही वस्तु से सभी का जैसे बोध हो, जैसे लड़का हो गया तो सभी लड़का का बोध हो रहा है ना, ठीक है ना। प्रदेश हो गया, सभी प्रदेश का बोध हो रहा है ना, तो शिक्षक जातिवाचक संज्ञा आपका हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। मंत्री शब्द का लिंग क्या है भाई? मंत्री शब्द का फटाफट आंसर करें। मंत्री में कौन सा लिंग है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसक लिंग या उभयलिंग? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। सभी बच्चे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो।
और चुपचाप क्लास देखा करो, कमेंट में एक दूसरे से झगड़ा मत किया करो। मंत्री शब्द का लिंग क्या है भाई? पुल्लिंग है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, फटाफट इसका आंसर करेंगे। हिंदी में कितने वचन होते हैं बताइए? हिंदी में कितने वचन होते हैं आज बताइए। आज की क्लास कैसी लगी? मजा आ रहा है ना क्लास में? और बिल्कुल रियल टेस्ट है ये, ठीक है ना, बिल्कुल इसी के लेवल के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है ना। अगर आज आप लोग अच्छा कर लेंगे तो समझ लीजिए आपकी तैयारी बेस्ट है हिंदी और जीके की, ठीक है। हिंदी में कितने वचन होते हैं बताइए भाई? दो वचन होते हैं। कितने वचन होते हैं? दो वचन। वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छे। वर का स्त्रीलिंग बताइए, वर का स्त्रीलिंग क्या होगा? वर का स्त्रीलिंग बताइए सब लोग। बहुत अच्छे भाई, वर का स्त्रीलिंग बताइए। तो वर का होता है वधु, क्या होता है? वधु होता है, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कुछ किस प्रकार का सर्वनाम है? कुछ, कुछ जो है किस प्रकार का सर्वनाम है? सारे के सारे क्वेश्चन किसी ना किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं, तो पूरी क्लास शिद्दत से देख लेना, हंड्रेड परसेंट इस क्लास से छपेंगे प्रश्न, छपने वाली क्लास अब होगी आपकी डेली। तो कुछ जो है आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, ठीक है ना। आप आ जाए तो निजवाचक, प्रश्न वाचक लास्ट में दिख जाए या प्रश्न पूछने की बात की जाए तो वहाँ पे आपका प्रश्नवाचक वाक्य होता है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, इस वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है? थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, इस वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है? तो थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, पहली बात तो यहाँ पे थोड़ा सा आ गया है, ठीक है, तो और यहाँ पे दूध, तो ये माप तौल की है ना, माप, मापा या तौला जा सकता है, तो ये परिणामवाचक हो गया, तो अनिश्चित परिणामवाचक आपका हो जाएगा, ठीक है ना। तो 65 का भाई डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, उस डाली पर एक तोता बैठा है, वाक्य में प्रयुक्त काल पहचानिए। फटाफट आंसर करें, ये काल चैप्टर का प्रश्न है। उस डाली पर एक तोता बैठा है, वाक्य में प्रयुक्त काल पहचानिए। इसमें पूर्ण वर्तमान काल है आपका, कौन सा? पूर्ण वर्तमान काल है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए, वह एक सप्ताह बाद आया, इस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? फटाफट आंसर करें भाई, गोली की रफ्तार से उत्तर देंगे सही बच्चे। वह एक सप्ताह बाद आया, इस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? बाद है आपका क्रिया विशेषण, ठीक है, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ें, चलिए बहुत अच्छे। जीने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या होगा? जीने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या होगा? सारे के सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, किसी न किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं। तो बताइए जीने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या होगा? जिजीविषा होगा। क्या होगा? जिजीविषा। वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न, छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल का अर्थ क्या होता है? फटाफट आंसर देंगे। छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल का अर्थ क्या होता है?
छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल का अर्थ होता है कि अयोग्य व्यक्ति को अच्छी चीज देना होता है, ठीक है ना। ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यूपी टेट के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है ये। धीरे धीरे में समास बताइए, कंफ्यूज मत होना कि बीच में योजक चिन्ह लगा हुआ है, द्वंद्व समास ठोंक देंगे हम, ऐसे ही गलती मत करना। जैसे भाई भाई हो गया तो दोनों जैसे सेम सेम हो तो उसमें आपका कौन सा समास होता है, अव्ययी भाव समास होता है। अब जैसे यहाँ पे माता पिता हो गया, जहाँ पे विलोम शब्द हो, बीच में योजक चिन्ह हो, जिसके दोनों पद प्रधान हो, वहाँ पे आपका द्वंद्व समास होता है, ठीक है ना। वेरी गुड। चलिए भाई, जिसका पहला पद संख्यावाची हो, दूसरा संज्ञा हो, वहाँ पे आपका कौन सा होता है, द्विगु समास होता है, ठीक है, वेरी गुड। चलिए द्विगु समास का उदाहरण बताइए सभी लोग, द्विगु समास का उदाहरण बताइए सब लोग। तो द्विगु समास का उदाहरण इसमें है नवग्रह। पीताम्बर में कौन सा समास है, बहुव्रीहि समास है। यथाशक्ति में अव्ययी भाव समास। माता पिता में कौन सा समास है, द्वंद्व समास है। वेरी गुड। सभी बच्चे वीडियो को लाइक करो, जितने भी लोग लेट में क्लास में ज्वाइन हुए हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लो, इस फैमिली से जुड़ जाओ। इस चैनल से आपको निश्चित मदद मिलेगी। ये नहीं कि b.ed entrance exam की तैयारी करके आप लोग निकल जाओगे। आगे जैसे एग्जाम के बाद का प्रोसेस क्या होता है, इसकी काउंसलिंग कैसे होती है, क्योंकि 250 नंबर 260 नंबर लाने के बावजूद भी बहुत सारे बच्चों का एडमिशन नहीं हो पाता है गवर्नमेंट कॉलेज में, क्योंकि वो गलतियाँ करते हैं काउंसलिंग कराने में। तो क्या गलती आपको नहीं करनी, ये सारी चीज़ें आपको मैं बताऊँगा, अपने चैनल पर बताता रहूँगा। एंड साथ ही जब आपका एडमिशन हो जाएगा तो बीएड में अच्छे परसेंटेज कैसे बनाए जाते हैं, कैसे कॉपी लिखा जाता है, ये सारी जानकारी मिलती रहेंगी। एंड टेट सीटेट एग्जाम जब आप लोग देंगे तो फर्स्ट अटैम्प्ट में कैसे आपका क्वालिफाई हो सके, अच्छे नंबरों से, डेढ़ से से कम से कम हंड्रेड प्लस आपका मार्क्स आ सके, तो वो तरीका बताऊंगा, क्योंकि मैं ये एग्जाम्स क्वालिफाई किया हूं, तो पढ़िए उससे जो एग्जाम क्वालिफाई किया हो, ठीक है। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक की वर्तनी शुद्ध है किसमें, किसकी वर्तनी शुद्ध है, तो आविष्कार आपका बिल्कुल शुद्ध शब्द है इसमें, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे भाई, आप लोगों से ज़्यादा तो मुझे मज़ा आ रहा है, जब क्वेश्चन बढ़िया रहते ना तो क्लास कराने में भी मज़ा आता है। चलिए गौरव का विलोम शब्द क्या होगा, गौरव का भाई विलोम बताइए सब लोग। तो गौरव का विलोम शब्द आपका हो जाएगा लाघव। क्या हो जाएगा, लाघव हो जाएगा। बहुत अच्छे, चलिए मजा आने वाला है आज की क्लास में। पुष्कर का अर्थ बताइए सभी बच्चे, पुष्कर का सही अर्थ क्या होगा? तो देखिए पुष्कर का जो सही अर्थ होगा सरोवर होगा। क्या होगा, सरोवर। बहुत अच्छे। चलिए अगला प्रश्न है, अली अली शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। इस बार के पेट के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। अली अली शब्द युग्म का सही अर्थ होता है भौरा सखी। क्या होता है, भौरा सखी होता है। डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो गया है। चलिए अगला प्रश्न है, चंद्रमा तथा ब्रह्मांड के लिए जो है एक शब्द क्या होगा? चंद्रमा तथा ब्रह्मांड ब्राह्मण के लिए एक शब्द क्या होगा?
द्विज होगा। क्या होगा? द्विज हो गया, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, आप लोगों के लिए इतनी मेहनत इस समय जारी है। अभी टाइम हो रहा है डेढ़ बज रहे हैं, ठीक है, डेढ़ से ज़्यादा हो गए हैं। और मैं दस बजे से पीडीएफ बनाना स्टार्ट किया, समझ लीजिए अभी तक मैं खाना नहीं खाया हूँ आप लोगों की बदौलत कि क्लास लेट ना हो जाए कहीं, ठीक है। तो यार अब तो वीडियो को लाइक कर दो, इतनी मेहनत से आप लोगों की क्लास में लेता हूँ, फटाफट वीडियो को लाइक कर देना। मिट्टी का तत्सम शब्द क्या है? और गर्मी भी सभी को पता है। मिट्टी का तत्सम शब्द क्या होगा भाई? मृत्तिका हो जाएगा, ठीक है, मृत्तिका। आप लोग तो कूलर में पंखे में बैठ के बढ़िया क्लास देख रहे होंगे, मैं तो एक नंबर पे फ़ैन ऑन करके चलाता हूँ क्योंकि वॉइस क्लियर आए कम से कम, ठीक है। कूलर भी बंद करना पड़ता है, एसी भी बंद करना पड़ता है, एसी तो लाइट धोखा दे देती है। स्वागत शब्द का संधि विच्छेद क्या होता है? अक्सर होता यही है, जब क्लास का टाइम होना होता है ना तभी लाइट काटती है, तो एसी चलाने का कोई मतलब ही नहीं होता है। तो स्वागत शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। स्वागत शब्द का भाई संधि विच्छेद क्या होगा? शुधन आगत हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। चरण कमल बंधु हरिराई, इस काव्य पंक्ति में कौन सा अलंकार है? फटाफट आंसर करें। चरण कमल बंधु हरिराई, इस काव्य पंक्ति में कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। करुण रस का स्थायी भाव क्या है? करुण रस का शोक होता है। जितने भी रस हैं सभी की स्थायी भाव याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। वीर रस का जैसे उत्साह होता है, ठीक है। शांत रस का क्या होता है? निर्वेद होता है। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोलह मात्राएं होती हैं प्रत्येक चरण में, ठीक है, चौपाई के। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न है, झूठा सच के लेखक कौन है भाई? झूठा सच के लेखक कौन है? आज तक की सबसे स्पेशल ये क्लास है आप लोगों के लिए। झूठा सच के लेखक कौन है? यशपाल हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी का नाम क्या है? हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी का नाम क्या है? इंदुमती है, ठीक है। सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब आपके जो है GKGS के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम बताइए, सभी बच्चे बताइए, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या है? तो मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम है मृतकों का टीला, ठीक है। इसकी खोज जो की गई थी रखालदास बनर्जी के द्वारा 1922 में की गई थी, ठीक है। और मोहनजोदड़ो से क्या मिला था? इस वृहद स्नानागार मिला था, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है भाई? मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है?
तो वो है आपका धान्यागर, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। गौत बुद्ध जो है किस वंश से संबंधित थे? बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो गौतम बुद्ध शाक्य वंश से संबंधित हैं। इनके बचपन का नाम अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, सिद्धार्थ था। ये 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग दिए थे, 35 वर्ष की अवस्था में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था एंड बोध गया में जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। सारनाथ में अपना प्रथम उपदेश दिए, सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए थे और इनकी जो मृत्यु हुई थी कुशीनगर में हुई थी, ठीक है, ये याद रखना। प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई? प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? तो प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? राजगृह में आयोजित की गई थी, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। जैन धर्म का पहला तीर्थंकर किसे माना जाता है? जैन धर्म का पहला तीर्थंकर किसे माना जाता है? तो चौबीसवें तो आपके जो है महावीर स्वामी हैं, तेईसवें पार्श्वनाथ हैं, पहला तीर्थंकर ऋषभदेव को माना जाता है, ठीक है। वर्धमान महावीर ने महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किए थे? परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किए थे बताइए सभी लोग। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। और इनके बचपन का नाम, महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था? वर्धमान था, ठीक है, याद रखना। तो पावापुरी में महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी, ठीक है, और कुंडग्राम वैशाली में इनका जन्म हुआ था। कलिंग युद्ध के बाद निम्न में से किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, सभी बच्चे आंसर करेंगे गोली की रफ्तार से। कलिंग युद्ध के बाद निम्न में से किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया? रॉक एडिक्ट एट यहाँ पे बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। कलिंग युद्ध जो है किस वर्ष में हुआ? सभी बच्चे आंसर करेंगे। कलिंग युद्ध जो है किस वर्ष में हुआ? सभी बच्चे आंसर करेंगे। कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ था? दो सौ तिरसठ बीसी में हुआ था। एट का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सॉरी दो सौ इकसठ में हुआ था, ठीक है ना ये। चलिए बहुत अच्छे। निम्न में से किनके सिक्के संगीत के प्रति उनका प्रेम दर्शाते हैं? किनके सिक्के हैं बताइए। नाइन का जवाब दीजिए सभी बच्चे। तो नाइन का आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, गुप्तों के, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। भारत नेपोलियन के नाम से आमतौर पर किस को जाना जाता है या कौन सा हिंदू राजा विख्यात है, आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। टेन का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो भारतीय नेपोलियन की जो उपाधि दी गई है समुद्रगुप्त को दी गई। टेन का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मिहिर भोज राजपूतों के किस कुल से संबंधित हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधे एग्जाम में छपेंगे इस क्लास से क्वेश्चन, ये मान लीजिएगा। पूरी शिद्दत से क्लास को देखना, जैसे मैं मेहनत किया हूँ इस क्लास के पीछे वैसे आप लोग भी दुगना मेहनत करना आप लोग, ठीक है।
मिहिर भोज राजपूतों के किस कुल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं आपके जो है प्रतिहार वंश से, ठीक है, बहुत अच्छे। प्रतिहार वंश का महानतम राजा कौन था भाई? ट्वेल्व का जवाब देने के प्रयास करेंगे। इससे बेहतरीन क्लास आज तक नहीं हुई है। और शाम को जो यूपी स्पेशल वाली क्लास आएगी ना, उसको भी देख लेना, ठीक है, और नोट्स बना लेना। सत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन लाया हूँ, उसी से फंसेगा आपका क्वेश्चन। प्रतिहार वंश का महानतम राजा कौन था भाई? मिहिर भोज था, भोज के नाम से जिसे जानते हैं हम लोग, ठीक है। गीत गोविंद के रचयिता कौन है भाई? गीत गोविंद के रचयिता कौन है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंचतंत्र के विष्णु शर्मा हैं और गीत गोविंद के रचयिता जयदेव हैं, ठीक है। तो थर्टीन का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, पुराना किला किसने बनवाया बताइए? पुराना किला किसने बनवाया? तो पुराना किला किसने बनवाया था? शेरशाह ने बनवाया था। फोर्टीन का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया था? सभी बच्चे आंसर करेंगे। 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया था? कन्नौज के युद्ध में, ठीक है। 15 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत अच्छे। निम्न में से कौन सा भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज था? निम्न में से कौन सा पहला आने वाला अंग्रेजी जहाज था जो भारत आया है? तो वो आपका रेड ड्रैगन है, ठीक है, वेरी गुड। 16 का बहुत सारे बच्चे सी जवाब दिए थे, ऐसे ही आप लोग जवाब दिया करें। भारत में डच का सबसे प्रारंभिक उपनिवेश कहाँ था? भारत में डच का सबसे प्रारंभिक उपनिवेश कहाँ था? ये था मछलीपट्टनम में, ठीक है। 17 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गीत जनगणमन सर्वप्रथम जनवरी 1912 में किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो ये भारत भाग्य विधाता के नाम से प्रकाशित हुआ था, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न है, रविंद्रनाथ टैगोर की गीतांजलि किसका संग्रह है? उपन्यास का है या नाटकों का या कविताओं का या छोटी कहानियों का? तो ये है कविताओं का संग्रह, ठीक है, बहुत अच्छे। टेलीग्राफ लाइन सर्वप्रथम कहां से कहां तक बिछाई गई थी? टेलीग्राफ लाइन सर्वप्रथम कहां से कहां तक बिछाई गई थी? तो ये कलकत्ता से आगरा तक बिछाई गई थी, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश का आलिखित संविधान है? बताइए, वो कौन सा देश है जिसका आलिखित संविधान है? वो है आपका यूके। ओके, चलिए, भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था?
वी एन राव थे, ठीक है, वेरी गुड। चलिए बहुत अच्छे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से मिलती है? सभी बच्चे आंसर करेंगे भाई। प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से मिलती है? अनुच्छेद 19 से, ठीक है, वेरी गुड। 23 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रपति ने अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की थी, की है? राष्ट्रपति ने अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? तो तीन बार किया जा चुका है अभी तक, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न है, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र कौन बुला सकता है? सभी बच्चे आंसर करेंगे। संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र कौन बुला सकता है? राष्ट्रपति बुला सकते हैं, ठीक है ना। 25 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, वेरी गुड। चलिए, भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है? भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है? जितनी बार चाहे उतनी बार खड़ा हो सकता है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न है, भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार है जो किसके पास है? अच्छे से प्रश्न को पढ़ना कि भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार है जो जो है ब्रिटिश राजा या रानी के पास है। 27 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, केंद्रीय विधानमंडल का अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? केंद्रीय विधानमंडल का अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे भाई? सच्चिदानंद सिन्हा थे, ठीक है। और ये संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष भी थे और स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। चलिए, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन है? यानी कि योजना आयोग के अध्यक्ष कौन होते थे? हालाँकि अब इसका नाम बदल दिया गया है, नीति आयोग कर दिया गया है। तो प्रधानमंत्री होते हैं, इसके भी अध्यक्ष नीति आयोग के भी प्रधानमंत्री ही अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय एकता परिषद यानी कि एनआईसी का अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री है। थर्टी का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस राज्य का नाम हाल ही में परिवर्तित किया गया है? तो पश्चिम बंगाल ने राज्य का नाम बदलकर बांग्ला रखने के लिए जो है प्रस्ताव पास किया गया था, बट जब यह संसद द्वारा विधेयक पारित किया जाएगा तभी ये होगा, ठीक है। तो थर्टी वन का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संसार में सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संसार में सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी? भारत की, इजराइल की या श्रीलंका की या पाकिस्तान की? तो वो थी श्रीलंका की। नाम क्या था? S Bandaranaike. Okay, very good. Bharat की मुख्य भूमि का अक्षांश जो है किसके बीच फैला हुआ है? भारत की मुख्य भूमि का अक्षांश किसके बीच फैला हुआ है?
थर्टी थ्री का जितने भी बच्चे यहाँ पे ए जवाब दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत संसार का दूसरा सबसे बड़ा देश है या चौथा या छठा या सातवां, बताइए। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत संसार का दूसरा सबसे बड़ा देश है या चौथा या छठा या सातवां? तो पहला तो आपका रूस है क्षेत्रफल में और सातवां नंबर आपका भारत भारत है, ठीक है। थर्टी फोर का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए जैसे उत, उत, वो भारत में बात करें कि भारत में क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो राजस्थान है और सबसे छोटा आपका गोवा है। और उसमें बात करें तो वेटिकन सिटी होगा। हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा चीन के साथ लगती है? ये बाउंड्री लाइन से क्वेश्चन आते हैं। हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा चीन के साथ लगती है? किन्नौर जिला है जिसकी सीमा चीन के साथ लगती है। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है? आगे क्वालिटी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? अभी मैंने बताया ना आपको, राजस्थान है आपका, ठीक है। सबसे छोटा कौन सा है? गोवा है। यार वीडियो को लाइक कर दो कम से कम, आज तो क्लास को देखते देखते वन थाउजेंड लाइक कंप्लीट हो जाए। चलिए, निम्नलिखित में से किस स्थल को यूनेस्को की विश्व विरासत के स्थलों की सूची में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है सुंदरबन नेशनल पार्क को। ये है कहाँ पे है बताइए, कहाँ पे है ये सुंदरबन नेशनल पार्क? फटाफट आंसर करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चिल्का झील आपकी जो है उड़ीसा में है, डल झील जम्मू कश्मीर में है। अब सुंदरबन नेशनल पार्क और नागिन झील बताइए कहाँ है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, सभी बच्चे आंसर देंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं, ठीक है। और आप लोगों का जैसे बीएड से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स है तो आप लोग तभी मैसेज किया करें। अब ये नहीं कि एक बच्ची कल कमेंट की थी, मैंने आपको बताया था सुबह की वीडियो में कि मतलब वो एडमिट कार्ड निकलवा के उसमें लेमिनेशन करवा ली है। अब उसके लिए मैं क्या शब्द बो, बोलूँ, मेरे लिए तो कुछ था ही नहीं। पश्चिम बंगाल, वेरी गुड। चलिए नागिन झील कहाँ है बताइए? नागिन झील, नागिन झील कहाँ है? श्रीनगर में, ये भी है, ठीक है। चलिए गाडविन आस्टिन एक क्या है भाई? दर्रा है, शिखर है या टेलीस्कोप आविष्कारक है या भूवैज्ञानिक है? बताइए गाडविन आस्टिन क्या है? तो गाडविन आस्टिन एक क्या है? शिखर है, ठीक है। इसकी ऊंचाई अगर पूछे तो 8611 है। कितनी? 8611 मीटर, ठीक है। ये कश्मीर के काराकोरम पर्वतमाला में स्थित है, ठीक है। इसे के टू के नाम से भी जाना जाता है, के टू के नाम से भी, ठीक है। चलिए भारत में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है भाई? भारत में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए।
तो वही के टू गॉडविन ऑस्टिन है, भारत में सबसे ऊंची चोटी, ठीक है, वेरी गुड। चलिए बहुत अच्छे। शिव समुद्रम, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, कावेरी नदी या महानदी? बताइए किस नदी के मार्ग में पाया जाता है ये? कावेरी नदी के मार्ग में पाया जाता है। 41 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नागा, खासी और गारो पहाड़ियां स्थित है कहाँ? नागा, खासी और गारो पहाड़ियां स्थित है कहाँ? ये हिमालय पर्वतमाला में। कहाँ है? हिमालय पर्वतमाला में, ठीक है। जैसे जोग जलप्रपात, भारत का जो सबसे बड़ा जलप्रपात है जोग जलप्रपात है, ये किस नदी पर है और किस राज्य में है? कमेंट बॉक्स में सभी लोग छापेंगे। देखिए अगर राज्य पूछें, ठीक है ना, राज्य पूछे तो कर्नाटक याद रखिएगा, जोग जलप्रपात कर्नाटक में है। और नदी पूछे तो शरावती नदी पर है। किस नदी पर है? शरावती नदी पर है जोग जलप्रपात, ठीक है, भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात है। लेटेराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है बताइए? लेटेराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? भारी वर्षा वाले प्रदेश में, मरुस्थल में, उष्णकटिबंधीय प्रदेश में, आर्द्र तथा शुष्क जलवायु वाले उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में। तो लेटेराइट मिट्टी जो है पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती है भारत भारी वर्षा वाले प्रदेश में, ठीक है। दो नदियों के बीच उपजाऊ भूमि को क्या कहते हैं? जल संभर कहते हैं, दोआब कहते हैं, या तराई कहते हैं, या जल विभाजक कहते हैं। क्या कहते हैं? दो नदियों के बीच उपजाऊ भूमि को। तो दो नदियों के बीच उपजाऊ भूमि को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दोआब। क्या कहते हैं? दोआब कहते हैं। वेरी गुड। भारत में प्रायद्वीपीय नदी से संबंध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? भारत में प्रायद्वीपीय नदी से संबंध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? महानदी, गोदावरी, कृष्णा या नर्मदा? तो वो है आपका गोदावरी। 45 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी गुड। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, सभी बच्चे आंसर करेंगे। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ये नदियों का नाम देखिए आप लोग, फिर बताइए, फटाफट आंसर करें। 46 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वो नदी है गोदावरी नदी, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। साइलेंट वैली यानी कि शांत घाटी किस प्रदेश में है? शांत घाटी किस प्रदेश में है? असम में, अफ्रीका में, केरल में, आंध्र प्रदेश में। कहाँ है?
तो साइलेंट वैली ये है असम में, ठीक है ना, असम के जो है नीलगिरी की पहाड़ियों में है ये, ठीक है। 47 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, वेरी गुड। चलिए, नाम दफा नेशनल पार्क कहाँ है? नाम दफा नेशनल पार्क कहाँ है भाई? 48 का जवाब दीजिए। मिजोरम में, मणिपुर में, त्रिपुरा में या अरुणाचल प्रदेश में। देखिए जैसे जैसे अभी यहाँ पे स्टेट की बात आती है तो जितने भी स्टेट हैं सभी की कैपिटल याद रखिए, वहाँ के राज्यपाल, वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, वहाँ पे कौन सी योजनाएं हाल ही में चलाई गई हैं, तो ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। नाम दफा नेशनल पार्क है कौन सा, मतलब कहाँ है ये? अरुणाचल प्रदेश में है आपका, ठीक है। डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, कौन से संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत भारत में पंचायत राज को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया है? बयालीसवें या बावनवें या सड़सठवें या तिहत्तरवें? फोर्टी नाइन का जवाब दीजिए सब लोग। तो वो संविधान संशोधन है आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन, जिसके अंतर्गत भारत में पंचायत राज को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन, झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है बताइए? झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है? सभी बच्चे आंसर करें, झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है? सभी बच्चे आंसर करें, झूम कृषि कहाँ अभी अभी भी प्रचलित है? तो ये आपका जो है प्रचलित है कहाँ? मिजोरम में, ठीक है। अब आप लोगों के लिए कुछ होमवर्क है, इसका जवाब आप लोग दीजिएगा, ठीक है, करिएगा। जैसे एक REASONING का क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, जैसे यहाँ पे बिल्कुल सरल प्रश्न है, जैसे यहाँ पे आपको बताना है कौन सा भिन्न है। जैसे यहाँ पे पनीर हो गया, ठीक है, पनीर हो गया, मक्खन हो गया, ठीक है, मक्खन हो गया, दूध हो गया आपका, और दही हो गया। तो इसमें से भिन्न कौन सा है ये आप लोग बताइएगा, ठीक है। पहला प्रश्न तो ये है आपका, ठीक है। अब आप लोगों का एक प्रश्न है हिंदी का, ठीक है, इसका जवाब दीजिएगा, हिंदी का प्रश्न, ठीक है। जैसे प्रश्न है सप्तऋषि में जो है संधि बताना है, सप्तऋषि में, सप्तऋषि में जो है आपको संधि बताना है, ठीक है। एक ये प्रश्न हो गया, ठीक है। अब एक प्रश्न और है कि जो है छा का उच्चारण स्थान किससे होता है, छा का उच्चारण स्थान किससे होता है और जा का उच्चारण स्थान किससे होता है, इसका जवाब दीजिएगा आप लोग, ठीक है। और क्वेश्चन चाहिए आप लोगों को? एक प्रश्न और है, जैसे ये पुस्तकी है, पुस्तकी है तो पुस्तकी में जो है आपको प्रत्यय बताना है, कौन सा प्रत्यय हो जाएगा, ठीक है, पुस्तकी में। एक प्रश्न और है पंचानन, पंचानन में आपको समास बताना है, ठीक है। पंचानन में तत्पुरुष समास होगा या बहुव्रीहि समास होगा या द्विगु, द्विगु समास हो जाएगा, तो जो भी समास हो पंचानन में आप लोग जवाब दीजिएगा, ठीक है। तो ये थे कुछ आपके होमवर्क, ठीक है। अब मिलेंगे हम शाम साढ़े छः बजे। तो आज की ये क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में फीडबैक अपना ज़रूर देना। आज बहुत मेहनत लगी इस क्लास में, तो ज़रूर लाइक का टारगेट आप सभी को याद है वन थाउजेंड पूरा कर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। इतनी मेहनत मैं आप लोगों के लिए करता हूँ, मुझे पूरी उम्मीद है कि आज आप लोग कर लेंगे लाइक, ठीक है। तो चलिए हम मिलते हैं अगली क्लास पे। Thank you so much. Channel को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। Thank you so much, thanks for watching.